इस कहानी के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक हैं जिसका किसी भी व्यक्तिया घटना से कोई संबंध नहीं है यदि किसी घटना के साथ इसकी समानता होती है तो इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा इस कर दो इसाथ वहन दोजए योजशना इस कोई इसा है अधि कर रपे यस कर दो संस्यरा कर दो achen कיhews आयमान, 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 आयमान दिगदिगंत और अनंतक दूंजायमान है प्रम्हनाद है विधी का ववतल विधान है धर्म की या धर्म पर विजय का वो प्रमान है वो आयमान है वो अजल विधान है विजय का वो प्रमान है प्रह्मान का महान युद्धा वो आयमान है आर्यमान, आर्यमान, आर्यमान प्रह्माण्ड का महान योद्धा आर्यमानुहले आर्यमानिहे आनिमान को आर्यमान है आर्यमान है आर्यमान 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 अनन्द असीन प्रह्मान अद्भुन विशाद विराद जहां संख्य आकाश गंगाएं प्रतिक्षन बनती रहती हैं, मिटती रहती है हर आकाश गंगा में होते हैं अंगिनत तारे, अनेकों सूरच और सूरच के साथ होता है अपना सौर मंडल जिसमें रहते हैं अनेकों ग्रह नजाने कितने सूरच चमके और बुझ गए न जाने कितने तारे चमके और खो गई न जाने कितने ग्रह, कितनी पृत्वियां, कितनी सभ्थाएं बनी, बढ़ी और खो गई समय की इस अनन्द धारा में इनी अन्जानी परंतु अमर गाथाओं में से एक है महा गाथा, ब्रहमांड के योध्धा, आर्यमान की बहुत समय पहले, प्रिथ्वी से लाखों प्रकाश वर्षतूर, आर्याना आकाश गंगा में एक ग्रह था, थार थार एक रेगिस्तान था, पानी की बूंद नहीं थी, फिर भी पूरे ब्रहमांड के लिए मूल्यवान था, थार क्योंकि थार में थी ऐसी खाने जहांसे दुरलग जीवन दाई पदार्थ निकलता था, जिसे थारस कहते थे, ये किसी भी ग्रह की जहरेली से जहरेली हवा को भी रासाइनिक प्रक्रिया से प्राणवायू बना देता था, जीने के लायक बना देता था, कहावत थी थारस जिसके वश में पूरी आकाश गंगा उसके वश में, आर्याना आकाश गंगा की संरक्षक संस्था ओमियान के निमों के अनुसार, थारस को कोई भी व्यक्ति अपने वश में नहीं कर सकता था, यहां तक कि थार ग्रह का राजा जारांत भी नहीं, राजा होते हुए भी जारांत अपना राज गंतंत्र प्रणाली से चलाता था, खानों से निकलने वले थारस का 25 प्रतिशत भाग ही थार ग्रह के हिस्से में आता था, बाकी का हिस्सा ओसेक अंतरिक्ष संग्ठन में चला जाता था, ओसेक आर्याना आकाश गंगा के व्यापारियों का संग्ठन था, और जिसका संचालन अंतरिक्ष में बनाए गए एक क्रित्रिम ग्रह ओसेक से होता था, मगर ओसेक संग्ठन में कई व्यापारी ऐसे भी थे जो अतिभात्वा कांख्शी थे, जो पूरे ब्रहमांड में अपना अधिपत तिस्थाबिक करना चाहते थे, परन्तु जब तक ओमियान था, तब तक कोई कुछ नहीं कर सकता था, ओमियान अंतरिक्ष के लोगों की संरक्षक संस्था थी, जो अंतरिक्ष के निवासियों के हितों का पूरा ध्यान रखती थी, और अपनी शान्ती सेना के द्वारा संपूर्ण ब्रहमांड में शान्ती और व्यवस्था बनाए रखती थी, इसी ओमियान संस्था का अध्यक्ष था महान होशिंग, होशिंग जिस ग्रह पर रहता था, उस ग्रह का नाम था गुरुक्षेद्र, जहां आज छिड़ी हुई है एक बहाज़ा। जहां लोगा, इसके पंदार। लोग्ष गाँ जाँ जान्ता अवीटा जान्ता वे जिये लेकां वेकार। कर दो कर दो कर दो हुआ अज़ा है नाक्षंद्रा नाक्षेंडरा मुझे तो आना ही था बता, अपने ख्वाइश बता, किस लिए आई है यहाँ? मुझे देखिए कालमानव, कितने खुबसूरत हूँ मैं, और कितनी ताकतवर भी हैं. मेरे रॉम रॉम में विश्वास और शक्ती भरी हुई है. लेकिन ये योवन और ये शक्ती, आखिर कब तक मेरा साथ देगी, आखिर कब तक मेरे पास रहेगी, कालमानव? वक्त के साथ साथ, मेरी उम्र घरती जाएगी, मैं बूरी हो जाओंगी, कालमानव? ये सच्छ तो हर जीविक प्राणी के साथ जुड़ा हुआ है, रक्षंद्रा. मैं इस सच्छ को बदलना चाहती हूँ, कालमानव. इसलिए मैं आपके पास आई हूँ. मुझे निलाश मत कीजे, कालमानव. मुझे ऐसा वर्दान दीजिये, कि मैं हमेशा जवान रह सकूँ. मैं आपके यहां से खाली हाथ नहीं रोटूंगी, कालमानव. नहीं रोटूंगी. कालमानव किसी को भी खाली हाथ नहीं लोटाता, रक्षंद्रा. तुम हमेशा जवान बनी रह सकती हो. अगर इसके लिए, तुम्हें कड़ी साधना करनी होगी. करूंगी, कड़ी से कड़ी तपस्या करूंगी मैं. कालमानव, मुझे ये तो बताएगे, कि मुझे करना क्या होगा? तुम्हें हर सार इसी तरह आग में से होकर उसरना होगा. इस तरह तुम पूरे साल जवान बनी रह सकती हो. जिस साल भी तुम ऐसा नहीं करोगी, उस साल से तुम्हारा बुरहा बाप शुरू हो जाएगा. मैं करूंगी, कालमानव, मैं करूंगी. हाँ, ये आग तुम अबसे जहां चाहों पैदा कर सकती हो. लेकिन अभी आगे भी सुनो, आग में से गुजरने से पहले जरूरी है कि कोई शक्तिशाली पुरुश तुम्हारे बाओं का चुम्बन परे. उसके बाद ही आग में गुजरने से जवानी मिल पाएगी तुम्हें. और हाँ, जब कोई ऐसा युद्धा तुम्हारा बाओं चुमेगा, जिस पर आग का कोई असर न होता हो, तो फिर तुम हमेशा के लिए जवान बन जाओगी. फिर तुम्हे बार बार हर साल आज से गुजरने की ज़रूरत नहीं रहेगी. अब ये लो! इस मायावी यंत्र से, तुम जिसको भी चाहो अपने बश में कर सकती हो. बगर ध्यान रखना, तुम्हे बरदान हमेशा जवान बने रहने का मिला है. अमर बोने का नहीं. नहीं, जब मुझको अलाहाई नहीं आएगा आएगा आएगा, तुम्हें मेरे मुद कैसे हो सकती है? हाँ? बगर भी हो सकती है तुम्हारी. कैसे? जो पुरुष इस मायावी यंत्र को दोल देगा. अल अगर उसके पास विसी साथता दियात के बिए अस्तर हुआ, वहो पासता है तुम्हें. अचा वुम्हारी, जो रचिन्वारी. हाँ? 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 तब से लेकर आज तरह, मैं हर साथ किसी शक्ती शाली फुरुष से अपना पाउं चिन्वाते हुआ, और इस आप से गुजर कर हमेशा जवान बनी रहाएगा. मगर अब मुझे ऐसा नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि तुम जो मिल गए हो, तुम पर आज का कोई असर नहीं होता. हाँ? अब तुम समझे, आरेमान, मैं तुम्हें यहां क्योंने कराई हूँ? चलो, अब जल्दी से मेरा पैर चुमो, मैं इस आज में जाने को बेसबर हो रहींगी, आओ, आरेमान, आओ! तुम ने यह सोच भी कैसे लिया कि मैं ऐसा कर सकता हूँ? बेकार की कोशिश मत करो, मेरी साधना पूरी होने वाली है, आरेमान, तुम वही करोगे जो मैं चाती हूँ और तुम्हें वह करना होगा! नहीं, यह कभी नहीं करूँगा वह, कभी नहीं! तुम्हें यह करना होगा, आरेमान, तुम्हें मेरे पैर चुमने होंगे! चुमो मेरे पैर! चुमो, आरेमान! मैंने कहाना कभी नहीं! अभी भी दिवे आस्त्र पाना चाहते हो, आरेमान! यह लोग! अएंग! अएंग? तो तो फुछ खप्म हो जाओगे, नेकिन ते पहले तुम मेरे पैरे जाओगे, आओ आओ आरेवन, चुमो मेरे पैरे, आओ! शंतरा, तुम्हारा ये सपना कभी पूरा नहीं होगा, तभी पूरा नहीं होगा! आओ! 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 ये क्या होगा? ये कैसे होसता है? रक्षिंदरा ने दिवे अस्तर कुनाश्क कर दिया? आरमान दिवे मुस्तर पर्मे के बादी, क्यो कम्सर पर देया रक्षिंदरा किसे? क्यो? आओ! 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 कभी में मुझे जाना ही जाना ही ओका मुझे मुझे आज में जाना ही जाना ही जाना है अरि आज में जाकर ही मैं हमेशा स्लिक जवान बनी की है आओ आरैमान, नहीं आज चही आज मुझे जवान, जवान हमेशा के लिए क्यों क्यों हो आरैमान?में थायस्तू मोह झाल Anusha? Anusha! Anusha?! Anusha? Anusha? रजब इने से लोग औरीक रधर करें। Anousha! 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 अदो शटेशा आर्यमान, आर्यमान, आर्यमान प्रह्मान्द का महान युद्धा वो आर्यमान है आर्यमान है आर्यमान शील शूर वीर है प्रचंड वेगवान न्याय शील दान वीर है अधम्य ओजवान चन नायक महाप्राण है महाबलिदयावान कोटि कोटि सूर्य की प्रचंड ताय विध्यमान आयक महाँ आयक महाँ